अयोध्या नगर निगम ने निगम शेत्र को सेनिटाइजेशन करने के लिए जर्मनी से प्रेशर सेनिटाइजर मशीन मंगवाई है इस मशीन को ट्रेक्टर ट्रॉली पर रखकर पूरे शेहर को सेनिटाइज किया जा रहा है नगर आयुक्त विशाल सिंग ने बताया कि हेंड सेनिटाइजर मशीन से शहर को सेनिटाइज करना मुश्किल हो रहा था जिसके लिए इस जर्मनी से प्रेशर सेनिटाइजेशन मशीन मंगवाई गई है और अब इस मशीन से शहर को सेनिटाइज करना आसान होगा शहर के अस्पताल वा बिल्डिंग, साजवनिक इस्थलों वा अयोध्य धाम के धार्मिक इस्थलों को भी सेनिटाइस किया जाएगा नगरायुक्त विशाल सिंग ने आंशिक लोगडाउन में खुली दुकानों के मालिकों से अनुरोत किया है कि वो अपनी दुकानों के सामने डस्ट मिन रखें और कूडा उसी में डाले नगरनेगम की गाड़ियां आएंगी और डस्ट मिन से कूडा उठा कर ले जाएंगी नगरायुक्त विशाल सिंग ने कहा कि नगरवासी साफ सफाई में नगरनेगम का सयोग जरूर करे SB News के लिए शेलेंगर सिंग की रिपोर्ट प्रक पे माउंट करके हम लगातार बहुत बड़े छेत्र को कवर कर सकते हैं और मेकनाई सनिटाइज़ेशन हमारे जो करमचारी हो उनके लिए भी हानिकारक नहीं है तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हम लोग मशीनों का उपयोग करें और बहतर से इंटैशन विवस्ता लोगों को दे पाएं जितनी भी दुकाने हैं जो अपारी प्रतिष्ठान इस समय लावदाव में खुले हुए हैं उनको हमें सही हो करना पड़ेगा और इसके लिए अगर अवश्यक्ता होगी तो हम नुसाशन लागू करेंगे दुकानों को खोलने वाले लोग उनके जारा जो पूरा जेनरेट किया जा रहा उसको अपने सामें डस्मिन रखे ताकि उसको इकठा करना आसान हो इस समय सभी लोग ओवर ड्राइव में हैं हमारे नगर निगम की करमचारी सफाई करनी एक्स्टा मेहनत करनी पड़ रही है तो ऐसे पैंडेमिक के समय में बैपारियों से मैं पिक्षा करता हूं कि वह सहयोग करेंगे कि सहर की जो सफाई विवस्ता है उसको स्विल्ट बनाने में हमारा सहयोग करें यह उन से मेरी अपील है पूरा पूरे पूरे च्छितों को करेंगे हम लोग यहां फैजाबाद से में करके और रयोध्या तक सभी होट्स को सभी सारवलिनी कस्थनों को सभी धार्मी कस्थनों को और सभी कंटेन्मेंट जो